अब कस 180 मैंनस सीटा कर लेते हैं को सबनाटी मैंनस सीटा इसविफ्ण क्या होता है बेस अपउन हाइड वरिफ में बेस भी वही है दोनों ट्रैंगल का बेस समय तो ओे एंव होगा ओन निगेटिव होगा और अँडिनस ओपी ओम निगेटिव है तो स्फीटा क्या हो जगा ब प्रजेक्शन ट्रैंगेल और ट्रैंगेल होता है उसकेस में साइन ही रहता है और सोच भी रहता है और base क्या है माइनस ME अब इसी ट्रेंगल में जिसमें theta है वो वू भी same रहेगा तो माइनस PM पॉन OEM का मतलब क्या हो गया हम पर PM क्या है perpendicular माइनस PM पॉन On homeless based donc क्या होगा माइनस 10 theta आही रहेगा चीजिए ना कि दोनों ट्रेंगिल का प्रपर निकलर भी सेम है और बेज भी सेम है अच्छा कॉट थीटा कॉर्ट वनेटी मैनस थीटा करोगे तो इसमें भी वही आएगा माइनस कॉट थीटा आएगा सिमिलरली अगर आप से 1 080 मैनस थीटा करोगे तो इसमें माइनस सेख थीटा रहेगा और साथ में कॉट सेक 180 मैनस थीटा करोगे तो उसमें प्लस को सब्सक थीटा आएगा कैसे आएगा तो आप यहां पर समझा दे रहा है को सिक यह कॉष् principedy मैने को से का सथ वन एपटी माइनस थीटा इस अपंडू क्या होगा हैपटर नस अपन पर निकलर होता हैं अब है पर न्स कौन है ओपी चया है अचा है अचल अपनन समेशा पौस्टिविलिघ आ जाए गा ठीक है और पी क्या होता है पी आपका पी-म है तो प्लस में पी-म तो यह भी हाइप अपने कर दूसरे ट्रेंगल का भी हुआ तो यह क्या आएगा कॉस्ट थीट आएगा ना निगेटिव तो नहीं आ रहा है इसमें बाकी में निगेटिव आज जा रहा है तो इसमें लेप साइड वाला बेस लिया जाएगा जब दी तो उसमें निगेटिव है तो बेस वाले सारे टां निगेटिव हो जाएंगे क्योंकि बेस निगेटिव है यह पॉइंट आपको याद रखना है ठीक है उसी तरह फिर 180 प्लस टीटा लेंगे 270 मैनस टीटल इसको मैं शॉर्ट में एक सिंपल तरीका बता देता हूं याद करने का ठीक है सिंपल तरी सब भी पॉजिटेव होते हैं और टा logrALI रीशोज आपॉजिख सेकएंड कोड्रेंड में आपका साइन और उसका राशीपरोक्ल साइन और उसका रसीप्रोकल क्या होता है को से यह दोनों पॉजितिव होंगे थ़र्ट काइन में आपका टैट न और उसका रसीप्रोक्ल कॉ यह दोनों positive होंगे यह ध्यानत को जो मैं बोलता जा रहा हूं और four quadrant में आपका cost और उसका reciprocal sec होता है यह दोनों positive होंगे तो आपको यार कैसे रखना है यार रखना है all sign 10 10 cost all sign 10 cost से आपको याद रखना है और पहले पॉजिटिव सेकंड और में साइन और इसका रसे परोकल तो सिर्फ शाइन बोलो रसे प्रोकल और सी पॉजिटिव होगा all sign 10 और इसका रस प्रोकल बोलिंग दो सी सिर्फ एन बोलो तो all sign 10 cost all sign 10 cost यह आपको रिपीटेडली बोलना है ताकि आपको याद हो सब्सक्राइब कॉर्ण सा टिकनमेटिकल रेशियो पॉजिटिव होता है all sign 10 cost ऐसे रिपीट करो और साइन तैन कोस्ति और साइन तैन कोस्ति और साइन तैन कोस्ति और इसका रस प्रोकल पॉसिटिव होगा इस तरह याद करना अब दूटरा साइन कब कॉस में चेंज होगा तैन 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 कब कॉस में चेंज होगा सेक कब कॉसेक में चेंज होगा यह टिग्नोमेटिकल रिशो कब चेंज होंगे इसका तरीका आपको याद करना है 90-θ, 90-θ, 270-θ और 270-θ में क्या होने वाला है इन सभी में sin, cos में चेंज हो जाएगा cos, sign में चेंज हो जाएगा ठीक है, 10, 10, cot में चेंज होगा cot, 10 में चेंज होगा sec, cosec में चेंज होगा और, cosec, sec में चेंज होगा यह चेंज हो जाएगे नहीं होगा वह है बनेंस थी। इंपलो नएक फिलस टा में टो मांटि है। और 360機會 plus theta इन चारों में si, sign ही रहेगा cos, cos ही रहेगा tan, tan ही रहेगा coat, coat ही रहेगा sec, sec ही रहेगा and cos, sec ही रहेगा इसमें कोई change नहीं होंगे साइन जोगे तो sign कब cos में change होगा cos, sign में कब change होगा तो आपको ये चारों यात ही रहेगा है कि इसमें हमेशा साइं फρά में बालटे सकी इसमें डहीं इसमें देए इसा में डॉत रिषके लेक्षाउस सबस्टेव झूज है लेखिए लीकिन में इन पलस्टी तैना जी थिंद फेटी तर नियृत पॉस्टिव होगा साइन का वैलू कितनी पॉस्टिव कॉस्टी यह प्लस सेख्षीता थीटा ठीक है तो इसका यह मतलब हुगा कि 90 प्लस थीटा में साइन कॉस्ट में चैंज होगा पॉस्ट सब्सक्राइब जो सकन few अनुटा यहун कि सब्सक्राइब एक्श चीज्ज मैंने यहां पे भी मेंशन कर द proto कि कौन सा positive होग कौन सा negative होगा तो ये चीज़ अगर याद कर कि सकॉर्द में आता है एंसर से कंडों में 180-ध गिसमें आता है 4таки 4th quarter는 365 एंस-ध किसमें आता है तो इसका मतलब है 90 मैनस थीटा 90 प्लस थीटा इसमें आपको यह याद रखना है जो मैंने पहले समझाया 91 में है तो अभी से बात है और पॉस्टिव सेकेंड कॉर्डन में साइन और उसका रसी प्रोकल पॉसिटिव रसी प्रोकल कॉसिक होता है ठीक है सेकंड कॉर्डन में फिर से साइन और उसका रसी प्रोकल पॉस्टिव थर्ड कॉर्डन में टैन और कॉर्ट उसका रसी प्रोकल पॉसिटिव थर्ड में फिर से टैन और कॉर्ट पॉसिटिव फूर कॉर्डन में कॉस और सेक पॉसिटिव फूर्स कॉर्डन में फिर से बॉर्टन में स्थारे पाउश्रिति वो टेंट है जिकना याद रखना इसको भुलना नहीं है यह चोटे शॉर्ट में मैंने बता दिया है और इसमें इसमें और 270 मैंस या तू 70 प्लस सिटा में इसमें कन्वर्जन होगा करते मतलब साइन कॉस्ट में काउस में चेंज होगा यह औरड़ी मैंने डिसकस दिया हुआ बाकि 180 मैनस सीटा 180 प्लस सीटा में चेंज नहीं होगा इसको याद रखना भूलना नहीं है जी भी थालत में ठीक है अब बात करते हैं कौन कौन से फंडमेंटल रिलेशन है जो याद होने चाहिए उसको भूलना नहीं ठीक है ये फर्मूला जो मैं बताने जा रहा हूं ठीक है। यह आप भूलना नहीं है किसी भी हलत में वह कौन कौन से संद्ध् जैसे fundamental relation में आपका आता है sin theta is equal to one upon cosec theta चीक है या उसको आप उल्टाब ले सकते हो cosec theta is equal to one upon sin theta या इसको sin theta into cosec theta is equal to one ले सकते हो similarly cos theta is equal to one upon सक थीटा या सक थीटा is equal to one upon cos theta या second to cosec sorry cos theta into cos theta into sec theta is equal to one ले सकते हो 10 theta is equal to one upon cot theta होता है इसको आप ऐसे भी लिखतो की cot theta is equal to one upon 10 theta या आप 10 theta into cot theta is equal to one ले सकते हो अच्छा साइन स्क्वार थीटा is equal to sin square theta plus sin cos square theta is equal to one होता है यह होता है is equal to one होता है ठीक है या इसको sin square theta is equal to one minus cos square theta भी सकते हैं या आप इसको ऐसे भी सकते हो cos square theta is equal to one minus साइन स्क्वाइर निक लागए ठीक है उसी तरह आब आपको बीपता देते हैं कि टैन स्क्वार थीटा प्लस सद्व हीनस इसको छोटा सा यह लिख देते हैं आँ एक फार्मूला और है सब सेक्ट स्क्वाइर थीटा मैनस टैन स्क्वाइर थीटा इस अपर टू वन यह होता है करेक्ट है इसको आप ऐसे भिख सकते हो कि सेक्ट स्क्वाइर थीटा इसले पर टू वन प्लस टैन स्क्वाइर थीटा यह लिखा जा सकता है या इसको ऐसे भी सकते हो कि 10 square theta is equal to 6 square theta minus 1 यह भी लिसकते हो ठीक है यह भी इस तरह से भी लिखा जा सकता है अच्छा उसी तरह एक और formula है मैं यहां लिखते रहा हूं चलो यह स्कॉयर थीटा माईनस कोर्ट स्कॉयर थीटा इस एकल टुवन को सबस्कोर थीटा मैंनस कॉड़ स्कॉट इसको एक इसको लिखा जैसे मैंने 640 मैंस टीटाब का फर्मूला लिखा हुआ है ठीक है यह चीज़े याद रहें कि ना यह भूलना नहीं है इसको किसी भी हालत में ठीक है अच्छा और इसमें नेक्स पेज पर हम लोग आगे बढ़ते हैं आ टिकने में टिकल रिशु आफ अलाइड एंगिल्स देखो यह यह चीज़े हम लोग लोग ने अल्रडी कर चुके हैं यह चीज़ हम लोग अल्रडी कर चुके हैं ठीक अटिक अटिकल रिशु आफ अलाइड एंगिल्स अभी हम लोग ने किया था ना साइन 90 मैनस थीटा की वैलू क्या होगी तैन 90 मैनस थीटा की वैलू क्या होगी तैन 90 मैनस थीटा की वैलू सीटा के वे लोग क्या होगी तो क्योंकि यह फर्स क्वाडरंट में है 90 माइनस सीटा है ना अब आप तुरन देखो कैसे आप लिखोगे सभी पॉस्टिव होंगे फर्स क्वाडरंट के सभी पॉस्टिव होंगे और 90 माइनस सीटा में चेंज होता है साइन कॉस में Sin cos में change होगा cos sin में change हो गया 10 cot में change हो गया cot 10 में change हो गया SEC Cosec में change हो गया और Cosec sec में change हो जाएगा लेका कि नहीं, जलिदी हम लोगों ने लिख दिया अब इसी को, मैं 90 mgreset अब inflaming सीटा ची बात करता हूँ बहुत ही शॉर्ट पीरियड में हम लोग इसको लिखके फाइनल कर देंगे देखो यह सारी वैलूस मैं पहले लिख लेता हूं उसके साथ एक साथ मैं बता दूंगा कि कैसे आपको फॉर्मुला लिखना है तो यह 90 माइनस थीटा स्वाइटी प्लस थीटा सेकेंड में कॉन फॉस्ट होता साइण और ऐसका रसटों साइण यहाँ है और इसका रसटोंगों यहाँ है तो इसके वेलू पाउस्टा बघी सभी वैलू निग्टिव यह नीगे टिव नीगे टिव नेकिटिव निगेटिव अब 90 मैनस थी चुन 90 प्लस थीट धिटा और 90 सेक में चेंज होगा तो कितनी जल्दी हम लोगों ने वैलू लिगी साइन पहले लिखा उसके बाद से हमने पुरी वैलू लिगी इसी तरह अगला मैं कर लेता हूं उससे पहले एक और एड़ कर लेता हूं जैसे साइन इसमें लिखने में टाइम ज्यादा लगेगा लेकिन मैं वैलू इतनी जल्दी लिख दूँगा और आप भी बहुत जल्दी इसकी वैलू को लिख सकते हैं बहुत कम टाइम में और वो प्रेक्टिस हो जाएगी जैसे जैसे रिपीटली आप इसको लिख होगे को क्योंकि से कंड और पॉसट कि पॉस्टिव होता है साइन और वे जाए對了 और वकिश्कार से कज आ नहीं होता नहीं होता है फूंशिंक सब्सक्रण कॉसी रहा ग को सक gy रहे गा एंक ऑलुकर डिरेयmore सक्ष Ale이다 ऑप कुरा लीख हो बिए दुन पूरे स्में लितने मेंगा इसको लिखने में रहला है ठाल आनञे में वंनेटी प्लस टीटा कंसी निश्में मäर्निन on a tech look time or उसका रॉख फ्रोड networking start तो पहले इसको लिखते हैं उसके बाज से चीक है अंसर इसका बहुत जल्दी हम लोग पुट कर देंगे पहले इसको लिख लेते हैं सारा अब देखो मैंने यह लिख दिया अब इसको लिखना बहुत आसान है सबी के लिए इसकी वैलू लिखना बहुत आसान है जैसे थार्ट कोड़ेंड में है वनेटी प्लस थीटा थार्ड़ कोड़ेंड या और सब निगेटिव तो तुरह इसके सामने प्सिलिक दो बाकि सब के सामने निगेटिव लिख दो अब क्या बैटी प्लस थीटा में साइन खॉस मेंचि कि इसको एक और 270 मैंस थीटा 270 सीटा कर लेते हैं 270 मैंनस थीटा और 270 प्लस थीटा में भी कर लेते हैं 270 मैंस थीटा किस कोडिन में है आए असरे 3rd कोडन में और 270 सीटा किस कॉल रहिस थीटा है अंसर फोट कोडमने प्लकल Sec positive होता है तो अब हम जली से यह कर्वा हुआ मुझे शौक नहीं लिखने का बार-बार इतना कुछ मैं सिर्फ practice के लिए करवा रहा हूँ जिससे कि आपको चीजे याद हो जाए मैं बार-बार repeatedly कोई चीज लिख रहा हूँ या बोल रहा हूँ उसके पीछे purpose यही है कि आपको चीजे याद हो जाए जाए और इतनी याद हो जाएं कि आपको सोते वग भी यह formula आप जो है गुर्ण गुनाते रहो ठीक है और इसका value बताते रहो कि इसकी value कितनी होगी इसकी value कितनी होगी ठीक है अब देखो थर्ड कोटन में 10 और कोट positive तुरंत लिख दो और बाकिस सब लिगेटिव तुरंत लिख दिया मैंने अब दूसरी चीज़ 270 मैंने सीटा में क्या sign cost में चेंज होता है तो sign का cost हो जाएगा cost का sign हो जाएगा और 10 का cot हो जाएगा cot का 10 हो जाएगा sec का cosec हो जाएगा और cosec का sec हो जाएगा देखो कितनी जल्दी हम लोग लिख दिया अब 270 प्लस सीटा की बात भी लिख कर लेते हैं देखो इसमें ज्यादा टाइम लग रहा है हमको लिखने में वैलू लिखने में अब कोई टाइम नहीं लग रहा है अगर आप प्रेक्सिस करोगे तो यह वैलू बिल्कुल इजली आपको में मेराइज हो जाएगी देखो इतने इतना मेहनत मैं कर रहा हूं वैलू लिखने में लेकिन वैलू का रिजल्ट लिखने में अंसर लिखने में टाइम नहीं लग रहा है कि ठीक है अब देखो जड़ा अब बताओ फूर्काण में और सेकों सेंगें ऑंस को कर दोगा दो यहां यहां पॉस्टीव कर दो बाकि जगान निगे पर दो यहां विदे कर दो यहां भी नेगेर अब हो गया दो अब 270 प्लस थीटा में क्या साइन कॉस में चेंज होता है और साइन का क्या होगा कॉस थीटा कॉस का क्या होगा साइन थीटा सब्सक्राइब और इसी साथ इसी के साथ हम लोग एक चीज़ और कर लेते हैं यह काफी काम का है ठीक है अब देखो जरा यह बहुत इंटरस्टिंग जो मैं चीज़ अब बताने जा रहा हूं इससे एक कोशन का अंसर आपको मिल जाएगा बहुत पॉपलर कोशन का अंसर आपको मिलेगा 360 माइनस थीटा और सेक 360 माइनस थीटा अब देखो फोर्थ पॉडल में पॉस्टिव कौण कौण पॉस्टिव होता है cos और sec यहाँ पाउस्टिव यहाँ पाउस्टिव यहाँ पाउस्टिव बाकिस सब negative कर दिया है हमने ठीक है? और 360 minus theta में क्या sign cos me change होता है? answer है नहीं होता है तो sign sign ही रहेगा cos cos ही रहेगा ten ten ही रहेगा cot cot ही रहेगा sec ही रहेगा और कोसे कोसे की रहना अब इससे एक रिजल्ट आप याद रखो 360 is equal to 0 degree होता है तो अगर कहीं लिखा हुआ है मानलो sin 360 minus theta तो इसका मतलब है sin 0 degree minus theta यानि sin minus theta sin minus theta की value minus sin theta होती है यह value जो यहाँ पर लिखी हुआ है उसकी value है minus sin theta यह हुआ अब कोस अब देखो कोस 360 minus theta की value क्या होगी वो होगी कोस minus 0 अगर इसको 0 कर दो 0 minus theta it means cos minus theta अब 360 minus theta की value क्या है 360 minus cos cos क्या है 360 minus theta की value है plus cos theta यानि इसका मतलब है cos minus theta की value plus cos theta होती है यह बहुत popular value है result है जो हम लोग अक्सर use करते हैं कहीं पर भी use करते हैं कि cos minus theta होता है तो उसको plus cos theta लिख देते हैं लेकिन sin minus theta होता है तो उसको negative sin theta लिखा जाता है याद है कि नहीं याद है यह अक्सर सबको बताया गया होगा कि cos minus theta की value plus cos theta होती है लेकिन sin minus theta की value minus sin theta होती है अब उसका अंसर आपको पता चल गया है अगर आपने यह पूरा चीज देख लिए होगी न एक एक चीज जो मैंने बताई है अगर आपने यह देख लिया है तो आपके लिए यह point बहुत आसान हो गया है कोई दिक्क्त अब आपको नहीं होगी इसमें ठीक है अगला हम लोग करेंगे अथिक है यह फामुला देख लो अधिशन के फामुले है अगर बी की जगा एपुट कर दिया जाए तो यह फामुला क्या बन जाएगा जैसे पहला ही फामुला sin a plus a is equal to sin a cos a plus cos a sin a बने गया तो यह sin 2a का फर्मूला हो गया और यह कितनी value हो गया 2 sin a cos a 2 sin a cos a हो जाएगा तो sin 2a का sin 2a का फर्मूला क्या बने गया 2 sin a cos a हो गया अब यहीं चीज़ cos वाले term में लिख गया जाए cos a plus a b की जगा b a लिख गया जाए तो क्या हो जाएगा तो cos a cos a minus sin a sin a cos 2a की value क्या हो जाएगी cos square a minus sin square a इसको इसके तीन फर्मूला हो सकते हैं अगर मैं बे फर्डमेंटल फर्मूला यूस करूँ sin square theta plus cos square theta is equal to 1 जैसे मैंने cos use कर लिया जैसे example cos square theta 1 minus sin square theta अगर यह पुट कर दो यहाँ पर क्या होगा cos 2a is equal to यहाँ cos 1 minus sin square a bracket मैं minus sin square a a theta नहीं तो क्या होगा 1 minus 2 sin square a हो जाएगा cos 2a की वेड़ अच्छा अब अगर मैं sin square theta is equal to 1 minus cos square theta यह वाल यहाँ यूज करूँ इस formula में यूज करूँ तो क्या होगा cos 2a is equal to cos square a minus 1 minus cos square a तो यह कितना हो जाएगा 2 cos square a minus 1 होगा cos 2a की value होगा ना तो cos 2a के तीन formula होगा है पहला यह दूसरा यह और तीसरा यह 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 formula होगा ठीक है similarly इस formula में रख दो 10 a plus b बाद में b की जगा रख दो तो क्या होगा 10 a plus a is equal to 10 a plus 10 a upon 1 minus 10 a into 10 a अगर मैं इसको प्रस वाल को तो 10 2a is equal to क्या हो जाएगा 2 10 a upon 1 minus 10 square a यह formula होगा है 10 2a का correct है next करते हैं आगे बढ़ते हैं हम लोग ठीक है difference formula देखो sin a minus b is equal to यह formula भी आपको याद करना है ठीक है sin a minus b is equal to sin a cos b minus cos sin b तो दोनों में बस फर्क इतना है sin a plus b में बस b के प्लस था यहाँ अगर प्लस करते हो तो यहाँ भी प्लस आ जाएगा बस यह फर्क है cos में अगर यहाँ plus करते हो तो यहाँ minus आ जाएगा देखो मैं पीछे को formula दिखा दे रहा हूँ यहाँ plus है तो यहाँ minus है ठीक है बस यह आपको याद करना है tan a minus b में tan a minus b upon तो यहाँ plus करोगे तो यहाँ plus हाजाएगा और यहाँ minus हाजाएगा देखो पीछले बाले formula में similar चीज़ है ठीक है चलो तो यह simple formula था यह याद होना चाहिए यह सारी चीज़े जो मैं formula बता रहा हूँ बस उसको आपको याद रखना है अगला चलता है अब देखो जैसे मैंने sign a plus b का formula अब यह दिसकस किया था sign a minus b का formula डिसकस किया था दोनों को अगर जोड़ोगे तो यह result आएगा ठीक है दोनों को जोड़ोगे add करोगे तो यह result आएगा cost a minus b और cost a plus b को subscribe करोगे तो यह result आएगा दोनों को subscribe करोगे जैसे इसको subscribe कर दिया तो यह result आएगा cost a minus b की value cost a plus b की value put करोगे मतलब यहाँ पीछे वाले formula से जो हम लोगों ने अभी लिखा था addition का formula और difference का formula difference का यह दोनों formula यह values अगर हम put कर देंगे यहाँ पर तो यह result आने वाला यह result आएगा ठीक कर चेक लेना अगर a plus b is equal to c हम रख दें और a minus b की value रखें तो a is equal to c plus d by 2 होगा चेकर लो देख लो दोनों को जोड़ो जैसे मैं अगर इन दोनों को जोड़ो तो क्या आएगा a plus b plus a minus b is equal to c plus d तो bb कर जाएगा 2 a is equal to c plus d a is equal to c plus d by 2 similarly b की value निकालने के लिए difference कर दो a plus b minus a minus b is equal to c minus d इस बार a कटेगा 2 b आएगा is equal to c minus d b is equal to c minus d by 2 होगा जाएगा ठीक है तो यह values आप यहां रख सकते हो ठीक है अब यह values a और b की value अगर हम यहां रखते हैं ठीक है इस जगा रखते हैं जैसे इस फॉर्मिले में एक ग्जांपल के तौर पे sin a plus b plus sin a minus b इसकी value है कितनी 2 sin a cos b है अब ज़रा ध्यान से दबो a plus b की value क्या हम c दिखते हैं और a minus b की value d लिख देते हैं sin d ठीक है तो क्या हो जाएगा a की जगा क्या पूट करना पड़ेगा c plus d by 2 2 sin c plus d by 2 और cos b की जगा cos b की जगा c minus d by 2 तो यह c d formula है याद करो बताया गया होगा अगर मैं पड़ा होगा तुमने 11 तुमने तो c d formula ही जबताया जाता है c d formula हो गया उसी तरह बाकी सारे formula है आप लिख सकते हो तो इसको formula जो मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पर mention कर दे रहा हूं चेक है अगले page में mention कर देता हूं